Is Video में हम class 9th Social Science की प्रश्न बैंक 2022 के इतिहास के पहले चैप्टर फ्रांसीसी क्रांति के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। इन क्वेश्चंस के एग्जाम में आने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो देख लेते हैं। आपका पहला इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रांस में दास प्रथा का उन्मूलन कैसे हुआ समझाइए। तो आंसर है, सन सत्रह सौ चौरानवे को कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया, पर यह कानून एक छोटी सी अवधि तक ही लागू रहा। दस वर्ष बाद नेपोलियन ने दास प्रथा पुनः शुरू कर दी। बागान मालिकों ने अपने आर्थिक हित साधने के लिए अफ्रीकी नीग्रो लोगों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई। फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन सन 1848 में किया गया। क्या कहा गया है, देखिए, सन सत्रह सौ चौरानवे में कन्वेंशन ने फ्रांसीसी उपनिवेशों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया, लेकिन यह कानून बहुत ही कम समय तक लागू रहा। दस वर्ष के बाद फिर से नेपोलियन ने दास प्रथा को शुरू कर दिया, जिसकी वजह से बागान मालिकों को अपने आर्थिक हितों के लिए लोगों को गुलाम बनाने की स्वतंत्रता मिल गई। फिर फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन सन 1848 में किया गया। आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांति के परिणाम लिखिए। इस चैप्टर से आपके पेपर में चार नंबर का एक क्वेश्चन आना है, तो इस तरह के आंसर में आप चार पॉइंट लिख सकते हैं। तो आपका पहला पॉइंट है इसमें शासन व्यवस्था में सुधार। राष्ट्र सभा ने देश की शासन व्यवस्था में सुधार किया। उसने उच्च पदों के लिए योग्यता के आधार पर चुनाव करने की प्रथा को आरंभ किया। फ्रांस में सबके लिए एक से कानूनों का निर्माण किया गया। फिर दूसरा पॉइंट है निरंकुश राजतंत्र की समाप्ति। इस क्रांति ने निरंकुश राजतंत्र को सदैव के लिए समाप्त कर दिया। फिर इसमें आपको तीसरा पॉइंट लिखना है, समानता और स्वतंत्रता के विचारों का प्रसार। फ्रांस की क्रांति ने फ्रांस के अतिरिक्त यूरोप के अन्य देशों में भी समानता और स्वतंत्रता के विचारों का प्रसार किया। फिर चौथा पॉइंट लिखना है, फ्रांस का एक राष्ट्र के रूप में उदय। इस क्रांति ने फ्रांस को एक गौरवशाली राष्ट्र का रूप दिया। प्रभु सत्ता अब फ्रांस के जनता के में प्रभु सत्ता अब फ्रांस की जनता में निहित हो गई। अब आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांति के राजनीतिक कारण लिखिए। तो पहला है राजा की निरंकुशता। फ्रांस का शासन लुई सोलहवां एक निरंकुश शासक था। वह जिद्दी, बुद्धिहीन तथा सरकारी कार्यों के प्रति उदासीन रहने वाला था। शासन के कार्यों में उसका मन नहीं लगता था। इसका दूसरा कारण है राष्ट्रीय सभा के अधिवेशन को ना बुलाना। 1614 के पश्चात से राष्ट्रीय प्रतिनिधि सभा का अधिवेशन नहीं बुलाया गया था। फिर इसका तीसरा पॉइंट है सेना में असंतोष। राजा सैनिकों को बहुत कम वेतन देता था, वे उससे जीवन की मूल आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर पाते थे, इसलिए सेना राजा से असंतुष्ट थी। चौथा पॉइंट इसमें लिखना है अव्यवस्थित शासन। फ्रांस की शासन व्यवस्था पूर्णतः भ्रष्ट, अव्यवस्थित तथा दोषपूर्ण थी। ये इसके आप कारण लिख देंगे। फिर आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाटरलू के युद्ध का वर्णन कीजिए। वाटरलू का युद्ध 18 जून 1815 में लड़ा गया था। नेपोलियन का यह अंतिम युद्ध था। एक तरफ फ्रांस था तो दूसरी तरफ ब्रिटेन, रूस, प्रसा, ऑस्ट्रिया, हंगरी की सेना थी। युद्ध में हारने के बाद नेपोलियन ने आत्मसमर्पण कर दिया था। मित्र राष्ट्रों ने उसे कैदी के रूप में सेंट हेलेन नामक टापू पर भेज दिया। वहां बावन वर्ष की आयु में 1821 में उसकी मृत्यु हो गई। कुछ इतिहासकारों का कहना है कि अंग्रेजों ने उसे सांखिया का विष देकर मार डाला। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि वाटरलू का युद्ध 18 जून 1815 में लड़ा गया था। नेपोलियन का यह अंतिम युद्ध था। एक तरफ फ्रांस था तो दूसरी तरफ बाकी राष्ट्र थे। युद्ध में हारने के बाद नेपोलियन ने आत्मसमर्पण कर दिया। बाद में उसको कैदी बना करके सेंट हेलेन नाम के टापू में भेज दिया गया, जहां बावन वर्ष की आयु में 1821 में उसकी मृत्यु हो गई। कुछ इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि अंग्रेजों ने उसे सांखिया का विष देकर मार डाला। फिर इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेपोलियन के उदय को कैसे समझा जा सकता है? नेपोलियन के उदय को निम्न प्रकार समझा जा सकता है। जब फ्रांस में कार्यपालिका तथा विधायी परिषदों के बीच झगड़े के कारण राजनीतिक अस्थिरता का माहौल बना हुआ था, नेपोलियन ने मौका पाकर 1804 में स्वयं को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। देखिए क्या हुआ कि जब फ्रांस में कार्यपालिका और विधायी परिषद के बीच लड़ाई झगड़े होना शुरू हो गए तो राजनीतिक अस्थिरता पैदा हो गई, जिस माहौल का नेपोलियन ने लाभ उठा करके 1804 में अपने आप को फ्रांस का सम्राट घोषित कर दिया। फिर इसका दूसरा कारण है, वह पड़ोसी राज्यों को विजित करने के अभियान पर निकल पड़ा। वहां के राजाओं को हटाकर वह स्वयं सत्ता हथियाना चाहता था। वो क्या करता था, वह पड़ोसी राज्यों के राजाओं को जिताता था और फिर उन्हें सत्ता से हटाकर उस सत्ता को भी हथिया लिया करता था।
फिर अगला पॉइंट है इसमें, उसने कई नियम बनाए, जैसे कि निजी संपत्ति की सुरक्षा संबंधी नियम। फिर इसका अगला पॉइंट है, उसने अपने राज्य में दशमलव प्रणाली पर आधारित माप तौल की एक समान पद्धति को लागू किया। तो ये नेपोलियन की उदय के कारण थे। इस तरह से इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। I hope कि आपको ये सब समझ में आ गए होंगे। अगर आपको समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को समझेंगे। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियोस की भी नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.